हेलो दोस्तों स्वागत आप लोगों को और एक नए वीडियो पे तो दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था यूटूब में जिसमें मैंने दिखाया कि कैसे आप अपने मोबाइल फून में तिन अलग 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 वर्शेप अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और उसमें तिन अलग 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 वर्शेप अकाउंट को यूज कर सकते हो ओ भी जेनुइन तरीके से यानि सिर्फ अपने मोबाइल सेटिंग के मदद से लिकिन उस वीडियो की कॉमेंट में कुछ लोगों ने कॉमेंट किया कि उनके मोबाइल पे यह जो अप्शन है यानि सेटिंग्स है यह शो नहीं कर रहा है यानि ओलोग अपन देख लेते हैं तो यहाँ पर देखिए मेरे यह जो मोबाइल है मोबाइल फोन में यहाँ पर देखो जैसे मैं स्क्रीन को साइट करूंगा यहाँ पर देखिए मेरे इस मोबाइल फोन पर यहाँ पर देख सकते हो अलग-अलग वाटसेप अप्लिकेशन को मैंने डाउनलू मैं क्लिक करके एक मूबाइल नंबर सेट करके एक एक अकाउंट को क्रियेट कर सकता हूँ उसके बाद दूसरे जैसे ही मैं दूसरे वाटसेप अप्लिकेशन को क्लिक करूँगा यहाँ पर दिखिए option दिखाएगा कि language choose करने के लिए तो मैं फिलहाल यहाँ पर हिंदी choose कर रहता हूँ उसके बाद जैसे मैं agree continue पर क्लिक करूँगा यह हमें mobile नंबर मांगेगा उसके बाद यहाँ पर नया एक mobile नंबर जोर के मैं और एक वाटसेप अकाउंट को activate कर सकते हूँ यह से करके आप यहाँ पर जितना प्लेस्टोर पर चले जाना है उसके बाद यहाँ पर जो search option है न सर्च option में आपको search करना परेगा multi space जैसे आप multi space लिखके search करेंगे यहाँ पर आपके पास एक option आजाएगा यानि अलग-अलग application दिखाएगा इन में से जो यहाँ पर दीखिए multi space करके जो यहाँ पर application है जिसका company यानि जिनोंने इसको बनाया है उसका नाम यहाँ पर देख सकते हो कि multi space tech इस application को आपको download कर लेना है अगर दूसरा application download कर लोगे तो यह process आप नहीं कर पाओगे तो इसके बाद क्या करें मेरे यहाँ पर दी कि multi space इसको आपको simply यहाँ पर open कर लेना है open करने के बाद यहाँ पर दीखिए मैंने जो जो क्लोनिंग करके रखे थे ना वाटसेप application को download कर रखे थे यह यहाँ पर सब को चाह चुका है आपको क्या कर लेना है किसी भी WhatsApp application को double करने के लिए यह आपको क्या कर लेना है यहाँ पर जो plus button है plus में click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर WhatsApp पर आपको click कर देना है जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर cloning पर आपको click कर देना है जैसे यह आप click करोगे यहाँ पर दीखिए वह रेक WhatsApp application मेरे mobile पर install हो चुका है ऐसे करके मैं दूबारा और एक कर लेता क्योंकि यह 3-party application के मदद से आप क्या कर पाएंगे यहाँ पर जैसे click करेंगे आपको पहले जो मैंने option दिखाया वो ऐसे आपको नया account create करने की तरह यहाँ एक option दिखा देगा उसके बाद आपको यहाँ पर दिखिए यह option आ चुका है जैसे आप click करोगे कुछ भी उसके ब सबसे उसे यूज कर सकते हो